हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सबका economics बेसिक टू एडवांस की क्लास में, जिसका लक्ष्य है 28 मई प्रीलिम्स को क्रैक करना। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए, और पढ़ लो चाहे कहीं से, आंसर राइटिंग यहीं से। इसका मतलब कि मैं एक ऐड कर रहा हूं और यह विज्ञापन बहुत महत्वपूर्ण है। आप सब मात्र छह सौ निन्यानवे रुपए, इसमें भी SKLIVE कोड यूज करके डिस्काउंट, और आप G S one two three four answer writing programme मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। और ज्वाइन करिए और upsc की तैयारी का पूर्ण मजा लीजिए। यानी आंसर राइटिंग कार्यक्रम आप लोगों को ज्वाइन ही करना, ये मान के चलिएगा। जो भी बच्चे मुझे फॉलो कर रहे हैं, मंथली है, मजा आएगा। इसके साथ साथ I Q I P महासंग्राम फाउंडेशन बैच या जो है प्रारंभ होने जा रहा 20 मार्च से, बहुत कम फीस में आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट जीएस प्री और मेंस की तैयारी मेरे द्वारा यहां पर कराई जाएगी। चलिए शुरू करते हैं economics target prelims national income accounting part two, और इसको आज करेंगे समाप्त। तो सबसे पहले यानी राष्ट्रीय आय की गणना हम लोग कल कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने एक्सपेंडिचर मेथड सीख लिया था। बड़ा अच्छा लगा, आप लोगों ने कमेंट किया कि सारी चीजें आपको समझ में आ गई हैं। इनकम मेथड हमने खत्म किया और हम प्रोडक्ट और वैल्यू एडेड मेथड के बारे में आज पढ़ाई करेंगे। उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि, उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि बड़ा सरल है इसको समझना। अगर आप सामान्य रूप से इसको समझना चाहते हैं उत्पाद विधि को, तो बहुत आसान है। यानी उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि, वैल्यू एडेड मेथड इसे हम कहते हैं। तो आइए समझाते हैं आपको वैल्यू एडेड मेथड का मतलब क्या हो गया। वैल्यू एडेड यानी मूल्य वर्धित विधि या वैल्यू एडेड मेथड क्या है? वैल्यू एडेड मेथड। देखिए, मैं हमेशा एक ही चीज कहूंगा कि जरूरी नहीं कि बहुत डीप आए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि तीन प्रकार से हम नेशनल इनकम की गणना करते हैं, जिसमें से तीसरा प्रकार है वैल्यू एडेड मेथड। तो वैल्यू एडेड मेथड का मतलब क्या होगा, सामान्य भाषा में समझिए, फिर और भी इसके बारे में बातचीत करेंगे। अब मान लीजिए हम अगर यह मान के चलें कि यह किसान एक फार्मर है, क्या है, एक किसान है। अब अगर किसान क्या करता है, यानी गेहूं उपजाता है पांच सौ रुपए क्विंटल, ठीक है ना, यानी यह कुछ साधनों का उपयोग, या हम अभी एज्यूम करें जीरो साधन का उपयोग करके यह उपजाता है पांच सौ का गेहूं, या मैं कहूं कि उसका जो बीज, उर्वरक, कीटनाशक, इन सब में खर्च हुआ होगा दस रुपया, ठीक है, खर्च करके वो पांच सौ रुपए का गेहूं उपजाता है, या सौ रुपया खर्चा करके पांच सौ रुपए का गेहूं उप-, उपजाता है। तो अब देखिए सौ रुपए खर्चा करता है और पांच सौ रुपए, तो ये सौ से पांच सौ बनने में कितना ऐड हुआ, चार सौ ऐड हुआ कि नहीं हुआ बच्चे? तो यही है वैल्यू एडेड, यानी हर एक स्तर पर कितना वैल्यू ऐड हो रहा है, इसके आधार पर हम नेशनल इनकम की गणना करते हैं। तो अब जब किसान ने गेहूं बनाया, क्या बनाया किसान ने? गेहूं बनाया बच्चों। अब इसके बाद इस किसान से ये गेहूं किसी ने खरीदा, कौन खरीदेगा? यानी जो आटा बनाने वाला होगा, जिसकी आटा चक्की होगी, तो वो क्या करेगा, इस पांच सौ रुपए के गेहूं को वो कितने में खरीदेगा? ऑब्वियस है वो इसको खरीदेगा आठ सौ रुपए में, ठीक है, ओ सॉरी पांच सौ रुपए में, ठीक है, पांच सौ रुपए में इसने खरीद लिया। अब इसके बाद इस पांच सौ रुपए में वह क्या करेगा, इस पांच सौ रुपए के गेहूं का आटा बना देगा। क्या बना देगा? आटा बना देगा। आटा हो गया आठ सौ रुपए, नौ सौ रुपए, कुछ भी आप डाल लीजिए, छह सौ रुपए, ठीक है। अब इसमें से जो भी आप, तो कितना मूल्य वर्धन हुआ, यानी पांच सौ से तीन सौ रुपया, फिर इसमें वैल्यू ऐड हो गया। क्या हो गया, तीन सौ रुपया। अगर हम आठ सौ लें तो फिर वैल्यू ऐड हो गया। अब ये जो आटा चक्की है, अब इसके बाद ये जो आठ सौ रुपए का आटा बना है, इसे कौन लेगा? इसे बेकर लेगा, जो बेकरी चलाता है। कौन लेगा? इसे बेकर लेगा। अब ये जो बेकर है, इसको उसने आठ सौ रुपए में खरीदा और इस बेकर ने क्या किया, इससे ब्रेड बनाया जो एक हजार रुपए यानी दो सौ रुपए इसने इसमें और ऐड किए। तो अब आप देख सकते हैं वैल्यू एडेड मेथड, तो हर एक स्तर पर कुछ न कुछ वैल्यू, यानी गेहूं बना कुछ इनपुट के आधार पर, तो चार सौ रुपए का वैल्यू ऐड हुआ। फिर इसके बाद पांच सौ रुपए के गेहूं से जो आटा बना, तीन सौ रुपए इसमें लगा, तो चार सौ प्लस तीन सौ, और फिर इसके बाद आठ सौ रुपए से ब्रेड एक हजार का बना, तो आप देख सकते हैं इसमें दो सौ का वैल्यू एडेड हुआ। तो इस हिसाब से जो हमारी नेशनल इनकम हुई वो कितनी हुई, चार सौ, तीन सौ, दो सौ, यानी नौ सौ रुपया वैल्यू एडेड मेथड पर हमारा क्या हो गया, यानी हमारी हो गई ये क्या, नेशनल इनकम। मेरे प्यारे बच्चों, सौ रुपए और पांच सौ रुपए में चार सौ रुपए का वैल्यू ऐड हुआ, पांच सौ से आठ सौ में तीन सौ रुपए का वैल्यू ऐड हुआ, आठ सौ से एक हजार में दो सौ का वैल्यू ऐड हुआ, तो चार तीन सात दो नौ। यही है वैल्यू एडेड मेथड। सिंपल, आप इसको ऐसे ही समझ सकते हैं। अब इसके बारे में कुछ बातें और हैं जो हम लोग यहां पर समझेंगे। तो I hope मूल्य वर्धित विधि आप आसानी के साथ समझ गए हैं। सबको जोड़ दिया जाएगा तो आपका निकल आएगा तो उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि, अब उसी चीज को जो मैंने समझाया यहां शब्दों में लिखा हुआ है, आप उसको आसानी के साथ यहां पर पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। यानी इस पद्धति में, किस पद्धति में, उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि में सुनते चलिएगा और बार-बार माइंड में रिवीजन करते चलिएगा, जिससे एक ही बार में चीजें क्लियर हो जाएं। इकोनॉमिक सर्वे हम लोग कर चुके हैं, बजट हम लोग कर चुके हैं। अगर ये बेसिक economics अच्छे से कर लेंगे तो कहीं ना कहीं हम एक अच्छी स्थिति में आएंगे और प्रीलिम्स हमारा economics और पॉलिटी ये दोनों हमें स्ट्रांगली हमारे हाथ में दे देंगे। तो इस पद्धति में हम क्या करते हैं बच्चों, उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के कुल वार्षिक मूल्य की गणना करते हैं। यानी उत्पादित जो भी वस्तुएं और सेवाएं उत्पादित की गई, उत्पाद विधि, उनका वार्षिक मूल्य, ऑब्वियस है नेशनल इनकम एक वर्ष की ही निकाली जाती है, इसीलिए यह सब लिखा है। और इस पर पहुंचने के लिए हम एक अर्थव्यवस्था में सभी फर्मों द्वारा उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य को जोड़ देते हैं। जैसे हमने पीछे मूल्य जोड़ दिया कि किसान ने क्या उत्पादित किया, फिर उसके बाद आटा चक्की वाले ने उसमें क्या जोड़ा, इसके बाद फिर यानी बेकर्स ने उसमें क्या जोड़ा, याद रखिएगा। आइए समझते हैं आगे सकल मूल्य संवर्धन, यानी उसी को कुछ और ढंग से। तो कुछ फैक्ट जीबीए यानी जिसके बारे में सकल मूल्य वर्धन, यानी हर एक चरण में उत्पादन के क्या क्या वैल्यू ऐड हो रहा है। जैसे हमने देखा कि पहले स्तर पर कितना ऐड हुआ 400, दूसरे स्तर पर कितना ऐड हुआ 200 या 300, अगले ऐड पर कितना हुआ 300। तो यही है। तो जो जीबीए होता है, ठीक है, ग्रॉस वैल्यू एडेड, यानी अंत में हमने क्या किया, तीनों को जोड़ दिया तो हमें जीडीपी पता लग गई। तो जीबीए सप्लाई साइड से राष्ट्रीय आय की गणना करता, बड़ा अच्छा पॉइंट है। कहां से? सप्लाई साइड से, आपूर्ति पक्ष से। Gross value added supply side से जीडीपी की गणना करता है, डिमांड साइड से नहीं। जीडीपी हमारा डिमांड साइड से गणना करता है, इसको जरा अच्छे से समझिएगा। सप्लाई साइड से, सप्लाई यानी आपने खुद ही देख लिया, किसान ने गेहूं पैदा किया तो वो ऑब्वियस है गेहूं सप्लाई ही करेगा ना। फिर उस गेहूं को किसने खरीदा, यानी जो आटा की चक्की चलाता उसने उसका आटा बनाया, और फिर उसके बाद उससे उसे बेकर ने खरीदा, उसने ब्रेड बनाया। तो ये सप्लाई साइड से राष्ट्रीय आय की गणना करता है। तो प्रीलिम्स में आपसे पूछेगा यहां पर क्वेश्चन प्रीलिम्स में कि सकल मूल्य संवर्धन या ग्रास वैल्यू एडेड के बारे में दिए गए कथनों में से कौन सा से कथन सही है। तो पहला कि जीबीए आपूर्ति के बजाय यहां लिख देगा मांग पक्ष यानी डिमांड साइड, तो आप सतर्क हो जाएगा कि नहीं भाई ये बिल्कुल सही बात नहीं है।
ठीक है। और फिर ये कैसे करता है, ये जो राष्ट्रीय आय की गणना करता है आपूर्ति पक्ष से, अब आगे बताया गया कि ये बच्चों कैसे करता है, कितना इजी लिखा हुआ, कैसे करता है। तो यह विभिन्न क्षेत्रों में वस्तुओं के उत्पादन द्वारा अर्थव्यवस्था में जोड़े गए सभी मूल्य जोड़कर ऐसा करता है। अभी मैंने आपको बताया, यानी 400 रुपया, 200 रुपया, 300 रुपया, इनको जोड़ करके वो ऐसा करता है, याद रखिएगा। तो पहली चीज यहां पर यह हो गई। अब आता है आरबीआई एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कहता है, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, किसके बारे में, नेशनल इनकम निकालने की उत्पाद या मूल्य वर्धित विधि के बारे में। तो आरबीआई क्या कहता है, वो कहता है कि एक क्षेत्र के जीवीए को अगर हमें निकालना है, एक क्षेत्र का जीवीए, जैसा कि अभी हमने हमने यानी गेहूं और उससे संबंधित जो भी वस्तु बनती है उससे संबंधित हमने जीवीए निकाला, तो उसी यानी एक क्षेत्र के जीवीए को हम कैसे निकालते हैं बच्चे, बहुत महत्वपूर्ण है आउटपुट का मूल्य, वैल्यू ऑफ आउटपुट, उसमें से घटाते हैं माइनस इसके मध्यवर्ती इनपुट का मूल्य। याद रखिएगा value of its intermediary inputs. जैसे अभी आपने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जैसे किसान, मैं अगर कॉमन मान लूं, किसान ने जीरो से पांच सौ रुपए का गेहूं पैदा किया, या मैंने कहा सौ रुपए के इनपुट से पांच सौ रुपए का, और फिर जो आटा की चक्की चलाता उसने ये पांच सौ का गेहूं खरीद लिया और उसके बाद इसने क्या बनाया, आठ सौ रुपए का, क्या बनाया, आठ सौ रुपए का इसने आटा बना दिया। ब्रेड वाले ने आठ सौ रुपए का आटा खरीद करके और एक हजार रुपए की ब्रेड बना दी। तो वही कह रहा बच्चे आउटपुट मूल्य, यानी ये जो आउटपुट मूल्य है, ठीक है, माइनस इसके मध्यवर्ती इनपुट का मूल्य। तो पहले वाले में अगर सौ जीरो है तो आउटपुट मूल्य कितना है, पांच सौ, यानी आउटपुट क्या हो गया, ये पांच सौ आउटपुट हो गया ना, आठ सौ आउटपुट हुआ कि नहीं हुआ, आउटपुट हुआ कि नहीं, ये एक हजार आउटपुट हुआ कि नहीं, ठीक है ना। तो इस पांच सौ में से हम जीरो घटाएंगे तो पांच सौ हो जाएगा। लेकिन अगर हम सौ रुपया मान लें भाई बीज उर्वरक कीटनाशक सिंचाई में सौ रुपया लगा होगा, तो आउटपुट कितना होगा, पांच सौ माइनस इंटरमीडिएट इनपुट, यानी बीज उर्वरक कीटनाशक का खर्चा सौ रुपया, तो ये हो गया चार सौ रुपया। ठीक है, ये समझने के लिए है कि जीरो भी आप ले सकते हैं, सौ रुपए भी ले सकते हैं, सौ रुपए लेंगे थोड़ा अच्छा रहेगा। अब फिर इसके बाद अब ये गेहूं से यह आटा बना, तो अब इसमें आउटपुट क्या है, आउटपुट आठ सौ रुपया हो गया, और उसके बाद माइनस क्या करने हैं, माइनस करना है इंटरमीडिएट इनपुट, यानी हमने पांच सौ रुपए का गेहूं लिया था, तब हमने आठ सौ रुपए का आटा बनाया, तो पांच सौ घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन सौ। तो ये क्या हो गया इस क्षेत्र का, यह जीबीए। और फिर इसके बाद हमने आठ सौ का आटा लेके एक हजार का ब्रेड बनाया, तो आउटपुट है एक हजार और आठ सौ है क्या, जिसके द्वारा यानी ये इंटरमीडिएट गुड्स है तो घटा दिया तो कितना बचा, 200 बचा। अब इसके बाद जो बचा उसी को हमने 400, उसके बाद यानी यहां पर 300 और 200 को जोड़ दिया तो हमें क्या मिल गया, यानी हमें एक क्षेत्र का जीबीए प्राप्त हो गया। I think कि आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे मेरे प्यारे बच्चे। ठीक है, तो अब इसको आप याद कर लीजिएगा, इसको आप बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब वही आता फैक्टर कॉस्ट, आप सबको पता है फैक्टर कॉस्ट के बारे में बातचीत की गई है। ठीक है, कारक लागत, तो कारक लागत क्या होता है? अरे भैया, भूमि पर किराया, श्रम पर मजदूरी, पूंजी पर ब्याज और उद्यमी को उद्यम की लागत। तो ऑब्वियस है कारक लागत यही होता है, किराया, मजदूरी, ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। तो GDP at the rate factor cost, यानी फैक्टर कॉस्ट का मतलब फैक्टर क्या हो गया, भूमि। फैक्टर एक फार्मूले की तरफ हम बढ़ रहे हैं, फैक्टर और कॉस्ट अलग-अलग है, तो फैक्टर क्या हो गया, यानी लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्राइज या एंटरप्रेन्योर। और कॉस्ट क्या हो गया, लेबर पर वेज, लैंड पर रेंट, कैपिटल पर इंटरेस्ट, और जो एंटरप्रेन्योर है या एंटरप्राइज है उसको क्या मिलेगा, प्रॉफिट, तो उसको बोलेंगे कॉस्ट। तो GDP at the rate factor cost, तो फैक्टर कॉस्ट मतलब इन सभी फैक्टर पे, यानी किराया, मजदूरी, ब्याज, उद्यमी, इसी को यहां पर फैक्टर कॉस्ट कहा गया। प्लस टैक्स, यानी जो भी सरकार टैक्स लेती है, जीएसटी लेती है ना भाई, माइनस सब्सिडी। सरकार क्या करती है, जो भी फर्म होती है उनको कुछ न कुछ सब्सिडी बिजली वगैरह में प्रदान करती है उत्पादन के लिए, उस सब्सिडी को घटा दिया जाए तो GDP at the rate market cost पता लग जाता है। इसको रट लीजिएगा। तो आपसे कोई पूछे GDP at the rate market cost, यानी अगर हमें बाजार लागत पर, बाजार लागत पर जीडीपी निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे, तो आप कहेंगे GDP at the rate factor cost में हम जोड़ देंगे क्या, टैक्स, क्योंकि टैक्स तो चुकाना ही पड़ता है, और उसमें से सब्सिडी घटा देंगे तो हमें GDP at the rate market cost पता लग जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है। अब इसी बाजार मूल्य को यहां पर बहुत अच्छे से समझाया गया है मेरे प्यारे बच्चों। यानी बाजार मूल्य क्या है, हम लोग मान लीजिए ये बो-, यह बोतल है, इसको मैं खरीदने गया तो बाजार मूल्य क्या है, यानी जिस कीमत पर बाजार में मुझे यह बोतल मिलेगी वही बाजार मूल्य है, और वह मूल्य क्या होगा, इसी पर लिखा होगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, बाजार मूल्य वह मूल्य है जिस पर किसी उत्पाद को बाजार में बेचा जाता है, और यह बाजार मूल्य चुकाता कौन है? अरे भाई, जब बोतल मैं खरीदने जा रहा हूं तो इसका मतलब बाजार मूल्य कौन चुकाता है, उत्पादक या उपभोक्ता? आप कहेंगे सर उपभोक्ता चुकाता है। तो छोटे-छोटे शब्दों की जो बाजीगरी है वो ध्यान रखिएगा, क्योंकि वो यूपीएससी कुछ कर ही नहीं रहा, economics में छेड़छाड़ कर रहा है, कोई फैक्ट हल्का सा शब्दों में हेरफेर कर दे रहा है और हम जल्दीबाजी में, हड़बड़ी में, प्रेशर में पढ़ रहे हैं और हम ध्यान से पढ़ नहीं रहे हैं, बाद में पता लगता है यार हमसे कैसी गलतियां हो रही हैं। तो आराम से पढ़ना है, बस यह ध्यान रखिएगा। अब आता है बाजार मूल्य में क्या-क्या शामिल होता है, पीछे डायग्राम में ही बताया गया क्या है, क्या है, यानी GDP at the rate factor cost. कैसे, मजदूरी, किराया, सब फैक्टर की कॉस्ट ही तो है। फैक्टर क्या हो गया, भूमि, तो भूमि पर किराया। फैक्टर क्या हो गया, श्रम, श्रम पर मजदूरी। फैक्टर क्या हो गया, पूंजी, पूंजी पर ब्याज। फैक्टर क्या हो गया, उद्यमी यानी लाभ। तो यह सब उत्पादन की लागत होती है और जो बाजार मूल्य में शामिल होती है, जैसा कि आपने देख ही लिया। GDP at the rate market cost में GDP at the rate factor cost भी शामिल होता है, टैक्स माइनस सब्सिडी, ध्यान रखिएगा। इसमें सरकार द्वारा लगाए गए कर शामिल होते हैं, अभी आपने देख ही लिया, यानी ड, ड, ये देखिए डायग्राम में, तो जो यहां बनाया गया वही यहां लिखा हुआ, ठीक है। और उत्पादकों के लिए सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली सब्सिडी इसमें देख सकते हैं, वो भी इसमें शामिल होती है, ध्यान रखिएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं बाजार मूल्य में। बाजार में बेचने के लिए जो भी हम वस्तु उत्पादित करते हैं उस पर इनडायरेक्ट टैक्स लगता है, जिसे अब हम जीएसटी कहते हैं, आप सबको पता ही होगा। और सरकार कुछ सब्सिडी भी उन, इन उत्पादकों को प्रोत्साहित करने के लिए प्रदान करती है, जैसे बिजली में ही थोड़ी सी सब्सिडी मिल गई कि इतने यूनिट तक आपको बिजली का रेट यह मिलेगा, यानी थोड़ा कम कर देगी, ठीक है ना। तो अब हम अगर निकालें बाजार मूल्य बराबर, अब इस डायग्राम को जरा समझिएगा, बाजार मूल्य सब आप दो, दो चार पांच बार आप रिवीजन करेंगे आपको याद हो जाएगा, बट ये सब याद रखना जरूरी है। उसके पीछे रीजन economics लॉजिकल है, अगर आप हर चीज अच्छे से जानते हैं तो प्रीलिम्स आप पास कर जाएंगे। बाजार मूल्य यानी मार्केट प्राइस में क्या होता है, फैक्टर कॉस्ट प्लस अप्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी, आपको मैंने बताया ही बताया हुआ है, तो पीछे वाला डायग्राम ही यहां फिर से लिख दिया गया। अब अगर हम कहें नेट इनडायरेक्ट टैक्स निकालें तो कैसे निकालेंगे? नेट का मतलब क्या होता है, यानी सब्सिडी निकाल दीजिए, तो अप्रत्यक्ष कर में से सब्सिडी निकाल दीजिए तो शुद्ध अप्रत्यक्ष कर मिल जाएगा। अब इसके आधार पर हम बाजार मूल्य की एक और परिभाषा बना सकते हैं या एक और फार्मूला बना सकते हैं, यानी बाजार मूल्य बराबर फैक्टर कॉस्ट यानी कारक लागत प्लस अप्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी। लेकिन अगर हम अप्रत्यक्ष कर, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर निकालें तो हम बाजार मूल्य की एक और संरचना बना सकते हैं, और वो क्या है, बाजार मूल्य इज इक्वल कारक लागत यानी ये वाला पार्ट आ जाएगा प्लस शुद्ध अप्रत्यक्ष कर। हम चाहें तो ऐसा लिखें अप्रत्यक्ष कर माइनस सब्सिडी, ये वाला फार्मूला, और चाहे तो ये वाला फार्मूला लिखें। तो प्रीलिम्स में कोई भी फार्मूला आ सकता है, दोनों को आप निगाह से बना लीजिएगा। और एक बार मुझे बताइए समझ में आ गया है कि नहीं, एक बार मुझे बताएँ समझ में आ गया है कि नहीं। तो ठीक है, अब आप देख सकते हैं रिटेल प्राइस इतना, इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, यानी इसमें इस रेट में टैक्स समाहित होता है। तो इसीलिए वहां पर ये बाजार में आप खरीदने जाएंगे ये आटे का पैकेट, तो वहां पर क्या लिखा हुआ, maximum retail price rupee ten, inclusive, इस, इसमें क्या है, ऑल टैक्स इसमें शामिल है, यानी इनडायरेक्ट टैक्स इसमें शामिल है। तो इसका मतलब फैक्टर कॉस्ट प्लस क्या, यानी इनडायरेक्ट टैक्स और minus subsidy is equal to market price, जिस पर हम लोग सामान खरीदते हैं वो इसमें शामिल है। अब उसी चीज को एक बार और अच्छे ढंग से एक अच्छे डायग्राम के माध्यम से आपके सामने रखा है। तो देखिए क्या क्या होता है, फैक्टर और इनकम, ये देखिए गजब, बस दो चीज पकड़े रहे, लेबर वेज लेगा, कैपिटल इंटरेस्ट लेगा, एंटरप्रेन्योर प्रॉफिट, लैंड या बिल्डिंग रेंट। तो अब आप देख सकते हैं एक फार्मूला निकल के आ रहा है, GDP at the rate factor cost, ये आपको पता लग गया। अगर आपसे कोई पीटी में पूछे, जरा मुझे बताइए प्रीलिम्स में कोई आपसे पूछे कि GDP at the rate factor cost क्या होता है, तो कितना इजी हो गया। इस फैक्टर की जो कॉस्ट है ये है, है कि नहीं बच्चों, इस फैक्टर की जो कॉस्ट है वो ये है। तो ऑब्वियस है GDP at the rate factor cost आपके सामने आ गया कि नहीं आ गया। तो GDP at the rate factor cost अगर आपसे पूछे कि GDP at the rate factor cost के बारे में कौन सा से सही है, तो पट से यही वाला, ये फैक्टर और ये उसकी कॉस्ट है, कल से पढ़ा रहा हूं तो ये हो गया। प्लस टैक्स, यानी टैक्स जोड़ दिया जाए, क्योंकि जो भी उत्पादक है, जो भी उत्पादन कर रहा है, ऑब्वियस है उसे टैक्स देना ही पड़ता है, जिसे हम जीएसटी कहते हैं इस समय। इसमें से माइनस सब्सिडी, यानी सरकार कुछ सब्सिडी वगैरह जो भी गैस वगैरह होती है उन पर प्रदान करती है। अगर हम ऐसा निकाल दें तो क्या मिलता है, GDP at the rate current market price, बड़ा महत्वपूर्ण है, GDP at the rate current market price. अब आप कहेंगे सर ये करंट, करंट यानी वर्तमान वर्ष, जैसे 2023, करंट का मतलब जैसे अगर हम अभी की बात करें 2023, तो एक फार्मूला तो ये हो गया। अगर आपसे कोई पूछे पीटी में क्या पूछे, प्रीलिम्स में आपसे पूछे कि GDP at the rate current market price is equal to A B C D, तो आप यही लिखिएगा GDP at the rate factor cost plus tax minus subsidy is equal to GDP at the rate current market price.
या इसको शब्दों में दे, इसको ऐसे भी कर सकता है कि निम्नलिखित में से जीडीपी करंट मार्केट प्राइस पर जीडीपी के बारे में दिए गए कथनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट लिख दे, क्या लिख दे, पहला स्टेटमेंट यहाँ लिख दे कि इसमें GDP at the rate factor cost शामिल होता है। दूसरा लिख दे इसमें टैक्स शामिल होता है, और तीसरा लिख दे इसमें सब्सिडी को निकाल दिया जाता है और तब हमें मिलता है। तो अब आप देख सकते हैं, इस हिसाब से शब्दों में भी पूछ सकता है और ऐसे भी पूछ सकता है। अब इसके बाद आता है, यानी इसके अंतर्गत inflation शामिल है, करंट पर है तो हमेशा inflation शामिल रहता है। लेकिन अगर inflation को एडजस्ट, यानी इसी फार्मूले में से GDP at the rate current market price, यानी इसी पद्धति से अगर हम आगे बढ़े और inflation को एडजस्ट कर दें, अगर inflation को एडजस्ट कर दें तो क्या मिलेगा, GDP at the rate constant market price. Constant यानी स्थिर, यानी कोई आधार वर्ष पर निकाला जाता है। जैसे अभी हमने पढ़ा था ना कि जनवरी 2015 से हमारा जीडीपी की गणना का आधार वर्ष 2011-12, तो GDP at the rate constant market price अगर inflation को एडजस्ट कर दिया जाए तो। अब ये कैसे किया जाता है वो सारी बातें हम आगे पढ़ेंगे। तो एक फार्मूला आपके सामने आ गया। अब आता है आधार वर्ष। अब ये भी कभी-कभार प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ, आ सकता है कि अर्थव्यवस्था में आधार वर्ष क्यों लिया जाता है। तो ऑब्वियस है आधार वर्ष किस लिए लिया जाता है, आप स्वयं विचार करिए, पढ़ने की जरूरत नहीं। आधार का मतलब क्या है? एक ऐसा वर्ष, एक ऐसा वर्ष जिस वर्ष आर्थिक गतिविधियाँ बड़ी सामान्य रही हों, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, आर्थिक गतिविधियाँ बड़ी सामान्य रही हो, बहुत उतार चढ़ाव ना रहा हो, उसको एक आदर्श वर्ष के रूप में लिया जाता है। ना बहुत ज्यादा inflation ऊपर रहा हो, ना बहुत ज्यादा inflation नीचे रहा हो, एक सामान्य वर्ष रहा हो। मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी इंडिकेटर्स के सभी वेरिएबल्स पर, सभी चरों पर वह वर्ष अच्छा रहा हो, उसी को हम आधार वर्ष के रूप में ले लेते हैं और उसी के अनुसार हम इकोनॉमी की गणना करते हैं। तो आधार वर्ष यही होता है, एक बेंचमार्क वर्ष होता है, याद रखिएगा, जिसको ध्यान में रखते हुए जीडीपी, सकल घरेलू बचत, सकल पूंजी निर्माण और नेशनल अकाउंटिंग के आंकड़ों की गणना की जाती है। मेरे प्यारे बच्चों, यह एक स्थिर वर्ष है जो ना तो एक महत्वपूर्ण उछाल ना ही एक बड़ी गिरावट दिखाता है, जैसे 2011-12, तो आप यहां से देख सकते हैं। ठीक है, तो अब हमारा बेस क्या है, 2011-12, इसके पहले 2004-5 था, ध्यान रख लीजिएगा।
तो एक चीज तो हो गया आधार वर्ष, क्योंकि देखो ये सब भी प्रश्न में पूछे जा सकते हैं। और कितना बढ़िया एक लाइन में हम लोगों ने समझ लिया कि आधार वर्ष की इंपॉर्टेंस क्या होती है। हमने समझ लिया कि आधार वर्ष की इंपॉर्टेंस क्या होती है। तो अगर पूछेगा तो आप आइडिया लगा ले जाएंगे। जितना आपको मैं सुना दे रहा हूं ना, बस इसको दो तीन बारी सुन लीजिएगा, प्रीलिम्स में एक, एकदम दिक्कत आएगी नहीं। फिर आता है मूल्यह्रास की अवधारणा। अब इसको पढ़ने की जरूरत ही नहीं। समय के साथ, समय के साथ मान लीजिए मेरा बोर्ड है, अब इस बोर्ड को जब खरीदा गया, मान लीजिए ये सौ रुपए का खरीदा गया, एक इमेजिन करिए, इमेजिन सौ रुपए का खरीदा गया। अब इस बोर्ड पर पढ़ाते हुए आप सबके सामने मुझे दो से तीन साल हो चुके हैं। क्या मैं इसको बेचने जाऊंगा तो मुझे सौ रुपए ही मिलेंगे? फटाफट बताइए। नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? बिकॉज ऑफ द डेप्रिसिएशन, यानी अब ये पुराना हो गया, इसमें कई चीजें घिस पिट गई हैं समय के साथ। तो ऐसे में अब यह तीन साल के बाद अगर बिकता भी है तो सौ रुपए से कम पर बिकेगा, वो साठ रुपए भी हो सकता है, पचास भी हो सकता है, सत्तर भी हो सकता है। तो ये जो तीस, अगर मान लीजिए सत्तर रुपए में बिका तो ये तीस रुपए क्या हो गया? मूल्यह्रास। यानी कोई भी मशीनरी, कोई भी प्लांट वह डेप्रिसिएशन से गुजरता ही गुजरता है, यानी मूल्यह्रास से गुजरता ही गुजरता है। ये ध्यान रखिएगा। और मूल्यह्रास से गुजरना यह अच्छी चीज मानी जाती है। इसका मतलब है कि इकोनॉमी में काम चल रहा है। मूल्यह्रास ना हो तो इकोनॉमी में काम, अरे भाई आपकी मशीनें चलेंगी तभी तो उसमें टूट फूट होंगी। तो मूल्यह्रास यही है, आप यहां पर देख सकते हैं, ठीक है। तो मूल्यह्रास यानी यह मशीन पहले कैसी रही होगी, अब कैसी स्थिति में आ गई है। अब आते हैं जीडीपी, यानी मूल्यह्रास भी हमने पढ़ लिया, आधार वर्ष भी पढ़ लिया। अब हम जीडीपी की बात करते हैं। एक्चुअली एकदम एग्जाम पर फोकस हूं, इसलिए एकदम वही चीज आपके सामने रख रहा हूं जो एग्जाम में आपसे पूछी जाए। अब हम आते हैं जीडीपी पर, मेरे प्यारे बच्चों याद रखिएगा। तो अब आप देखिए जीडीपी को हम कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी तीन टर्म यहां पर हैं। क्या है? तीन टर्म है, एक है ग्रॉस, एक है डोमेस्टिक, एक है प्रोडक्ट और फाइनल प्रोडक्शन, कुछ भी कह सकते हैं आप। तो तीन शब्द हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, ग्रॉस डोमेस्टिक और प्रोडक्ट या फाइनल प्रोडक्ट मतलब याद रखिएगा। अब यहां पर इसका मतलब क्या होता है, इसका अर्थ होता है, एकदम रट लीजिएगा इस परिभाषा को, इसमें अलग से समझाने लायक कुछ भी नहीं। इसका मतलब होता है कि एक निर्दिष्ट समय, एक निर्दिष्ट समय याद रखिएगा, एक वित्तीय वर्ष, ठीक है, एक वित्तीय वर्ष, इसी को निर्दिष्ट समय कहा गया है, यानी एक टारगेटेड ईयर में किसी देश, यानी हमारा भारत देश, कल भी हमने पढ़ा था, के घरेलू क्षेत्र, अब ये बड़ा मजेदार है, घरेलू क्षेत्र क्या-क्या होता है, अभी पीटी में फिर आ गया कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत के घरेलू क्षेत्रों में, यानी जीडीपी की गणना की दृष्टि से कौन सा भारत का घरेलू क्षेत्र है और कौन सा भारत का घरेलू क्षेत्र नहीं है, यह भी आपसे पूछ सकता है। तो आप देखें क्या कह रहा है, किसी देश के घरेलू क्षेत्र के भीतर उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं का कुल अंतिम मूल्य है। याद रखिएगा कुल अंतिम, अंतिम शब्द हमेशा होना चाहिए, अंतिम मूल्य है, तो आप इसको याद कर लीजिए, कुछ भी नहीं है। यह सभी अंतिम वस्तुओं के कुल मूल्य पर विचार करता है, ना कि उत्पादित मध्यवर्ती वस्तुओं का। ये लोग हम लोग तो पहले ही पढ़ चुके हैं कि जीडीपी की गणना जब हम करते हैं तो उसमें इंटरमीडिएट गुड्स नहीं शामिल होते, उसमें फिनिश्ड यानी जो अंतिम रूप से हमारे सामने है उसे हम इसमें काउंट करते हैं। तो यह चीज कल हम लोगों ने टायर का एग्जाम्पल लेकर के, कार का एग्जाम्पल लेकर के, चाय और चीनी का एग्जाम्पल लेकर के अच्छे से समझ लिया था। ठीक है, अब आते हैं यानी क्यों हम मध्यवर्ती वस्तुओं की गणना नहीं करते, क्योंकि तब दोहरी गणना हो जाएगी, जिसके बारे में हम लोग कल पढ़ चुके हैं, याद रखिएगा। ठीक है, अब यहां समझाया गया है, यानी अब एक चाय विक्रेता का एग्जाम्पल लिया गया है बच्चों, अंतिम वस्तु समझाने के लिए, जो जीडीपी में हम एक निर्दिष्ट समय या एक वित्तीय वर्ष में भारत की जीडीपी जो हम निकालते हैं अंतिम वस्तु को लेकर के, उसी अंतिम वस्तु को समझाया गया जैसे चाय विक्रेता है, यानी मान लीजिए ये चाय बेचने वाला, आप लोग भी चाय पीने जाते हैं, इमेजिन करिए कि आप उसी की दुकान पर चाय पीने गए, तो चाय विक्रेता जब चाय बनाने के लिए, चूंकि चाय में जो भी इंटरमीडिएट गुड्स लगेंगे उसमें चीनी, चाय की पत्ती, चीनी खरीदता है, तो इसे केवल एक बार गिना जा सकता है, यानी दो बार नहीं कि एक बार चीनी खरीदा तो चीनी तो एक बार देखने में क्या लग रहा है कि अंतिम वस्तु है, लेकिन चाय विक्रेता चाय बनाने के लिए जब चीनी खरीदता है तो चीनी को अंतिम वस्तु नहीं माना जाएगा, इसे मध्यवर्ती वस्तु में माना जाएगा। ठीक है ना, अंतिम वस्तु क्या माना जाएगा, यानी चाय। अंतिम वस्तु क्या माना जाएगा, चाय, याद रखिएगा। तो इसको इसी हिसाब से आपको समझना है। ऐसे ही अब हम घरेलू शब्द को समझते हैं, क्या है घरेलू। घरेलू यानी भारत का घरेलू क्षेत्र क्या है, यानी घरेलू क्षेत्र के बाहर कोई भी वस्तु अगर उत्पादित की जा रही, कोई भी सेवा अगर ली जा रही है तो वह जीडीपी में शामिल नहीं होगा। घरेलू क्षेत्र, डोमेस्टिक एरिया, याद रखेगा। अब आइए देखें कि भारतीय आर्थिक क्षेत्र में क्या-क्या शामिल होगा, वो याद रखिएगा। तो जो घरेलू आर्थिक क्षेत्र होता है उसके बारे में बताया गया किसी देश के भौगोलिक या राजनीतिक क्षेत्र से भिन्न होता है, यानी ये जो हमारा भौगोलिक, हम इसे कह सकते हैं ना कि ये भारत के भूगोल को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। ये मैप जो आप देख रहे हैं यह मैप भारत के भूगोल को भी रिप्रेजेंट कर रहा है और भारत का खासकर पॉलिटिकल मैप साफ-साफ आप देख सकते हैं। क्लियर है? तो जो हमारा घरेलू क्षेत्र होगा इस भौगोलिक राजनीतिक मैप से ज्यादा है। ज्यादा कैसे है उसे हम समझ सकते हैं। जैसे हमारा जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, तो जो हमारा घरेलू आर्थिक क्षेत्र होता है, प्रीलिम्स के लिए बस यहां याद रखिएगा कि घरेलू आर्थिक क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा से शामिल होते। तो जो हमारा भौगोलिक या राजनीतिक क्षेत्र है वो तो शामिल होता ही होता है, जो पिछले मैप में आपने देखा, उसके साथ साथ जो जल में हमारा विस्तार होता है यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन वगैरह जो हमारा होता है वह भी हमारा आर्थिक क्षेत्र होता है। यानी यहां पर जो भी आर्थिक गतिविधियां होंगी, यहां पर जो भी आर्थिक गतिविधियां होंगी वह सब यानी शामिल की जाएंगी किसमें, घरेलू आर्थिक क्षेत्र में। रटते चलिए। दूसरा, दो या अधिक देशों के बीच, यानी जैसे भारत रशिया, भारत अमेरिका के बीच में एयर इंडिया की उड़ान संचालित करें तो जो ये एयर इंडिया की कमाई है वो क्या होगा, यानी एयर इंडिया जो सेवा दे रही है वो हमारा डोमेस्टिक एरिया है, ध्यान रखिएगा। यानी क्यों, क्योंकि एक शब्द लगा यहां निवासियों द्वारा, बच्चे जरा शब्द को समझिएगा, यानी निवासियों के द्वारा जो हमारे रेजिडेंट्स हैं, ये शब्द पकड़ लीजिएगा, निवासियों के द्वारा संचालित जहाज और विमान, ये भी हमारा डोमेस्टिक एरिया है, याद रखेगा। इसके अलावा और भी कुछ आर्थिक गतिविधि होती, जैसे जो मछली पकड़ने के वेसल्स होते हैं तो वो होते हमारे हैं, समुद्री क्षेत्र में जाकर के वो मछली पकड़ते हैं तो वो भी हमारा डोमेस्टिक एरिया होता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जैसे ऑयल एंड नेचुरल गैस के जो क्षेत्र होते हैं, जैसे ओएनजीसी विदेश लिमिटेड अगर ताइवान में जाकर के तेल और गैस का उत्खनन कर रहा है तो वो भी हमारा डोमेस्टिक एरिया होगा, याद रखिएगा, ठीक है। अगर उसको ऑपरेट कर रहा है हमारा रेजिडेंट ऑफ द कंट्री, यानी हमारे देश का निवासी, रेजिडेंट ऑफ द कंट्री शब्द जरूर पकड़े रहिएगा, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं ये सारी बातें आपको यहां पर देख लेना है कि घरेलू क्षेत्र में कौन-कौन सा शामिल होता है। अब आता है कि घरेलू क्षेत्र में और क्या-क्या शामिल होता है, तो देख लीजिए कितने फैक्ट हो गए, घरेलू क्षेत्र में कौन-कौन शामिल होता है। अब आता है यानी अन्य देशों में, भारत के बाहर जितने भी यूएन के देश हैं उसमें जो हमारी एम्बेसी होती है, जो हमारे कॉन्सुलेट्स होते हैं, वाणिज्य दूतावास, या जो हमारा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट होता है, सैन्य प्रतिष्ठान। जैसे आपको याद होगा कि मलेशिया में हमारे कुछ सैन्य प्रतिष्ठान हैं, जिसको मालदीव में, सॉरी मालदीव में है, जिसको लेकर के मालदीव कहता है कि इनको हटाइए, यानी हमारे वहां पर कुछ सैन्य इक्विपमेंट्स हैं, हमारे कुछ शिप्स हैं, तो वो शिप हैं तो कहां पर, मालदीव में, लेकिन चूंकि उसमें भारत का पूरा सैन्य प्रतिष्ठान शामिल है तो वो भी क्या माना जाता है, हमारा डोमेस्टिक एरिया माना जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, उदाहरण के लिए यूएसए, अमेरिका, जापान आदि में भारतीय दूतावास बताने की आवश्यकता है। लेकिन अब देखिएगा तो जैसे हमारे दूतावास विभिन्न देशों में होते हैं और वो हमारा डोमेस्टिक एरिया माना जाता है, वैसे ही अन्य देशों के भी दूतावास हमारे यहां होते हैं दिल्ली में, तो यह यानी उनका डोमेस्टिक एरिया माना जाता है। यह भी आपको ध्यान में रखना है, कंफ्यूज नहीं होना। तो ये सारी बातें बताई गई हैं, आप अच्छे से समझ सकते हैं। यानी हमने यह भी सीख लिया आधार वर्ष क्या, यानी हमने क्या सीखा, value added method national income निकालने का तीसरा। उसके बाद हमने आधार वर्ष पढ़ लिया, उसके बाद हमने जो है आधार वर्ष के बाद हमने पढ़ा, क्या पढ़ा भाई, दिमाग से उतर गया, फटाफट एक बार रिवीजन करा देता हूं। ठीक है, तो हमने क्या पढ़ा, चलिए फटाफट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा मार्केट प्राइस क्या होता है, आज क्या पढ़ा, यानी सबसे पहले हमने पढ़ा ग्रॉस वैल्यू एडेड का कॉन्सेप्ट। एक बार बच्चे बताएं क्लियर है, कमेंट करते चलिए, क्या ग्रॉस वैल्यू एडेड क्लियर है, क्योंकि फिर कल से inflation आपको पढ़ाना है, मनी बैंकिंग पढ़ाना है, ये अगर क्लियर रहेगा तो बहुत आसानी के साथ आप चीजों को पकड़ पाएंगे। तो ग्रॉस वैल्यू एडेड क्या आप एकदम से पकड़ में आया, कमेंट करिए, hundred percent, hundred hundred. Factor cost आप सबको पता ही लग गई है। फिर हमने क्या पढ़ा, GDP at the rate market cost कैसे निकालते हैं, बाजार मूल्य को फिर हमने डिफाइन किया। फिर इसके बाद हमने पढ़ा जो है, क्या पढ़ा कि हम कैसे GDP at the rate current market price निकाल सकते हैं, और inflation को एडजस्ट कर दिया जाए तो हम GDP at the rate constant market price निकाल सकते हैं। कांस्टेंट निकालने के लिए हमें चाहिए होता है एक आधार वर्ष, तो बेस ईयर क्या होता है इस पर भी पीटी में आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि बेस ईयर क्यों अपनाया जाता है अर्थव्यवस्था में, वन टू थ्री फोर, वो भी आपको सिखा दिया गया। बेस ईयर 2011-12 है, ये आपको बता दिया गया, कल भी बता दिया गया था। मूल्य ह्रास क्या होता है, डेप्रिसिएशन क्या होता है, ये भी आपको बता दिया गया, जो कि इकोनॉमी के लिए अच्छी बात होती है। दूसरा यानी जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है वो भी आपको बहुत अच्छे से बता दिया गया। और इसी को बताने के अनुक्रम में आपको यह भी बता दिया गया कि हम मध्यवर्ती वस्तुओं की गणना जीडीपी की गणना करते समय नहीं करते हैं, क्योंकि दोहरी गणना इससे हो जाएगी। फिर चाय और चीनी के उदाहरण के द्वारा, यानी चाय विक्रेता और चीनी जो वो मार्केट से खरीदता है उसके उदाहरण के द्वारा बताया गया कि भाई चाय अंतिम वस्तु होगी, चीनी अंतिम वस्तु नहीं होगी, चाय विक्रेता के यहाँ चीनी मध्यवर्ती वस्तु होगी। यह आपको बहुत अच्छे से एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया, यानी अंतिम वस्तु को ही शामिल किया जाएगा, याद रखिएगा। फिर इसके बाद हमने पढ़ा था कि घरेलू क्षेत्र, तो राष्ट्रीय आय को निकालने के लिए यानी जीडीपी जब हम निकाल रहे हैं तो घरेलू क्षेत्र, तो घरेलू क्षेत्र क्या होता है या जिसे हम भारतीय आर्थिक क्षेत्र कहते हैं, तो घरेलू आर्थिक क्षेत्र हमारा भौगोलिक या राजनीतिक क्षेत्र तो है, लेकिन उसके साथ साथ हमारा जो जल क्षेत्र है वह भी शामिल है। इसके साथ साथ अगर हमारे निवासियों, मैंने शब्द बोला याद रखिएगा, सिटीजन्स और रेजिडेंट्स में अंतर है, तो रेजिडेंट्स की बात हो रही है जो निवासी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिटीजन्स और रेजिडेंट में बहुत अंतर है, तो रेजिडेंट्स जो हमारे होते हैं, जो इस प्रकार की आर्थिक गतिविधि एक देश से यानी हमारे देश से दूसरे या अन्य देशों में कर रहे हैं, वो भी हमारा घरेलू क्षेत्र है। इसके साथ साथ हमने यह सब भी पढ़ा, फिशिंग वेसल्स, और यह भी हमारा घरेलू क्षेत्र है। इसके साथ साथ जो एम्बेसीज होती हैं, जो कॉन्सुलेट्स होते हैं, जो सैन्य प्रतिष्ठान होते हैं अन्य देशों में, वो भी हमारा घरेलू क्षेत्र है, यह भी हमने पढ़ा। इसके बाद अब हम पढ़ने जा रहे हैं नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी जीडीपी। तो आपको पता लग गया, सभी बच्चे बताएँ जीडीपी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब आते हैं एनडीपी यानी नेट, यानी कुछ शुद्ध की बात हो रही। तो शुद्ध का मतलब बच्चे क्या है? शुद्ध माने मूल्यह्रास घटा दीजिए। अभी आपने डेप्रिसिएशन पढ़ा है, मूल्यह्रास घटा दीजिए, हर जगह जहाँ शुद्ध निकालना है डेप्रिसिएशन को घटा दीजिए। तो आइए देखें बहुत से फार्मूले, नेट कैसे निकालेंगे, शुद्ध कैसे निकालेंगे, सकल यानी जो ग्रॉस है उसमें से डेप्रिसिएशन निकाल देंगे। तो आप सबको मैं बहुत बारी रटा चुका हूँ मेरे प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। तो एनडीपी का मतलब क्या होता है? नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में इसमें हम मूल्यह्रास घटा देते हैं तो हमें एनडीपी प्राप्त हो जाता है। तो आप, आप यहाँ से देख सकते हैं कितना इजी है एनडीपी मेरे प्यारे बच्चों, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। यानी एनडीपी हम कैसे निकालेंगे? NDP is equal to GDP minus depreciation या मूल्यह्रास, और हमें क्या मिल जाएगा? एनडीपी मिल जाएगा, याद रखिएगा। अब एनडीपी और जीडीपी में कौन अच्छा होता है इकोनॉमी के लिए, यह भी प्रीलिम्स का प्रश्न है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आइडियली अगर हम देखें तो एनडीपी जो होता है वो जीडीपी से कम होता है। अब प्रीलिम्स में लिख देगा कि एनडीपी जीडीपी से ज्यादा होता है, आप कहेंगे कैसे? अरे भैया एनडीपी तो घटा के मिल रहा है ना, तो कम तो अपने आप ही हो जाएगा। तो आदर्श रूप में जो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट है वो जीडीपी की तुलना में कम होना चाहिए, यानी आदर्श रूप में तो ऐसा होना चाहिए।
ठीक है ना। और ये मतलब आदर्श ऐसा ही होना चाहिए कि एनडीपी जीडीपी से कम हो। जीडीपी और एनडीपी के बीच एक संकीर्ण अंतर अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा माना जाता है। अब यह भी लिख देगा एनडीपी जीडीपी के बारे में दिए गए कथनों में से कौन सा से कथन सही है। पहला लिख देगा आदर्श रूप से एनडीपी को जीडीपी की तुलना में कम होना चाहिए। दूसरा, जीडीपी और एनडीपी के बीच एक संकीर्ण अंतर अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा माना जाता है। अब पूछेगा एक सही है कि दो सही है कि एक और दो दोनों सही है, या ना तो एक सही है ना तो दो सही है। तो आप देख लीजिएगा संकीर्ण अंतर यानी दोनों में एक अंतर होना चाहिए, याद रखिएगा, बट व्यापक अंतर नहीं होना चाहिए। तो ये बड़ा अच्छा वर्ड है मेरे प्यारे बच्चों, नैरो गैप अच्छा माना जाता है एनडीपी और जीडीपी के बीच में, इसको आप पढ़ लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चे। और अब इंपॉर्टेंट है फिर पीटी का फैक्ट लिख देगा कि जीडीपी किसी भी राष्ट्र की भलाई को देखने की दृष्टि से ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, यानी एक राष्ट्र में भलाई का आकलन जीडीपी से सबसे ज्यादा अच्छा होता है। तो आप कहेंगे ना ना गलत है, किससे होता है? एनडीपी। किसी राष्ट्र की भलाई का को अगर मापना है तो जीडीपी से बेहतर मानक होता है एनडीपी, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि यह पूंजीगत संपत्ति के मूल्यह्रास को ध्यान में रखता है। मूल्यह्रास का मतलब कि काम हो रहा है, तो काम हो रहा है तो इसका मतलब क्या हो गया कि यानी हम लोगों की भलाई भी इसके साथ हो रही है। अरे भाई काम हो रहा है, लोगों को सैलरी मिल रही है, सारी चीजें हो रही हैं, तो आप यहां से देख सकते हैं। ठीक है, GDP does not measure wellbeing. कौन वेलबींग को मापता है? एनडीपी। बड़ा अच्छा पॉइंट है, याद रखिएगा। तो I hope यह जीडीपी और एनडीपी भी आप बहुत अच्छे से समझ गए। एक बार कमेंट करके बताइए बच्चों, जीडीपी और एनडीपी आप बहुत अच्छे से समझ गए हैं। अब हम यहां से आगे बढ़ते हैं, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट यानी जीएनपी। अब देखिए समग्र सकल, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। तो ये जो जीएनपी है, एन का मतलब क्या है? एन का मतलब नेशनैलिटी। नेशनैलिटी के आधार पर जीडीपी निकालने का जो सिद्धांत, उसे हम जीएनपी कहते हैं, याद रखें, ठीक है ना। अब ये बड़ा मजेदार है, अभी तक आपने पढ़ा था रेजिडेंट, रेजिडेंट जो निवासी, जो भारत के निवासी हैं, लेकिन यहां क्या है, ये जो जीएनपी है, निवासी की जगह नागरिक शब्द आएगा, बस इतना ही आपको ध्यान में रखना, यहां नागरिक आएगा। किसी दिए गए वित्तीय वर्ष में देश के नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य है, चाहे उनका स्थान कुछ भी हो, यानी हमारा डोमेस्टिक एरिया के अलावा वो कहीं पर भी उत्पादित करें पूरे विश्व में, वो होगा जीएनपी, यानी नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी तैयार वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य। इसको आप रट लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है ना। यानी जीएनपी घरेलू या विदेश में स्थित किसी देश के व्यवसायों द्वारा उत्पन्न उत्पादन को मापता है। जरा समझिएगा, जैसे रिलायंस है, मान लीजिए मैं यहां पर अडानी ग्रुप का या रिलायंस का नाम लूं, तो रिलायंस देश में जो उत्पादन कर रहा है, ठीक है, वो भी इसके अंतर्गत आएगा। और रिलायंस जो अमेरिका में अपना फर्म लगा करके उत्पादन कर रहा है वो भी इसके अंतर्गत आएगा। इसको आप याद रखिएगा। घरेलू या विदेश में स्थित किसी देश के व्यवसाय द्वारा जो उत्पादन हो रहा है उसको ये मापता है, याद रखिएगा। अब आता है जी, हम जीएनपी की गणना कैसे करेंगे। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, जीएनपी की गणना कैसे की जाएगी, ये अच्छा पॉइंट है। जीएनपी की गणना कैसे की जाएगी, ये आपके लिए अच्छा पॉइंट है बच्चों, इसको जरा समझिएगा लॉजिकल। तो जीएनपी की गणना कैसे करेंगे, ठीक है। अब जरा देखिए, जैसे मैंने कहा कि रिलायंस यूएस में काम कर रहा है, तो ये काम कैसे करेगा? वही बच्चे, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन और फैक्टर इनकम। तो यूएस में अगर रिलायंस कोई फैक्ट्री लगा रहा है तो इसको भूमि चाहिए, ठीक है ना, इसको श्रम चाहिए, पूंजी भी चाहिए, और उसके बाद ये उद्यमी यानी खुद ही है, तो भूमि पर किराया देगा, श्रम पर वेतन देगा, पूंजी पर ब्याज देगा और उद्यमी पर लाभ। तो ये चारों फैक्टर जो हैं उत्पादन के, वो हमेशा हर जगह पर काम करेंगे, ये आप याद रखिएगा। चाहे वो देश के अंदर हो तो भी ऐसा ही होगा और यूएस में हो तो भी वैसा होगा। इसी चीज को यहां समझाया गया है कि जब हम ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की गणना करते, करते हैं तो हम जीडीपी में विदेशों से भारतीयों की कारक आय जोड़ देते हैं। कारक आय यानी किराया प्लस वेतन प्लस ब्याज प्लस लाभ। तो विदेशों से जो भारतीय यानी रिलायंस या क्या कारक आय जो भी यहां पर कमा रहे हैं उसको हम जोड़ देते हैं और भारत के सकल घरेलू उत्पाद में विदेशियों के योगदान को घटा देते हैं। यानी विदेशियों का, भाई भारत में भी तो विदेशी हैं, तो जो विदेशी भारत की जीडीपी में योगदान दे रहे हैं उसको इस जो विदेश में भारतीय कमा रहे हैं उससे घटा देते हैं, ठीक है ना। और तब हम जब घटाते हैं तो इससे विदेश से शुद्ध कारक आय एनएफआईए कहा जाता है, याद रखिएगा, net factor income from abroad. तब प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, अब ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है कि net factor income from abroad ये कैसे निकालते हैं, प्रीलिम्स का ये क्वेश्चन हो गया। क्या क्वेश्चन हो गया? Net factor income from abroad NFIA कैसे निकाला जाता है, तो उसका फार्मूला यही है। क्या करते हैं, यानी हम जब जी, क्या करते हैं, ये कैसे निकाला जाएगा, विदेशों से भारतीयों की कारक आय जोड़ देते हैं। यानी क्या करते हैं, विदेशों से मान लीजिए यूएस में भूमि, उस भूमि हटा दीजिए, सीधा सीधा आ जाता है, यानी जो किराया प्लस वेतन प्लस ब्याज प्लस लाभ। तो ये विदेशों से जो भारतीय कमा रहे हैं इसको हम जोड़ेंगे कारक आय, इसी को बोलते हैं ना फैक्टर इनकम। और भारत से जो भी विदेशी हैं जो भारत के जीडीपी में योगदान दे रहे हैं, इसी प्रकार से, इसी प्रकार से यानी वो भी यहां कोई फर्म लगा रहे हैं तो उनका भी जो किराया है, जो वेतन है, जो ब्याज है, जो लाभ है, इसको क्या किया जाता है, घटा दिया जाता है। क्या किया जाता है, इसको घटा दिया जाता है। तो इससे हमें क्या मिलता है, क्या मिलता है बच्चों जरा समझिएगा, एनएफआईए समझ रहे हैं एक बार फटाफट बताएं क्या समझ रहे हैं। एनएफआईए विदेश से शुद्ध कारक आय कहते हैं, रट लीजिएगा, ठीक है ना। कारक आय क्या होती है मैंने आपको पहले बता दिया है, लिख, वही लिखा हुआ, मूल रूप से उत्पादन के चार कारकों अर्थात लाभ, किराया, ब्याज और मजदूरी द्वारा अर्जित आय, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, चार, बाकी और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब जीएनपी इतना समझने के बाद जीएनपी कैसे निकलेगा, तो जीएनपी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में जीडीपी शामिल हो गया, प्लस सकल घरेलू उत्पाद, याद रखें क्या है, GDP plus factor income earned by the domestic factors of production in the rest of the world, यानी जो हमारे लोग हैं जो विदेशों में कमा रहे हैं, फैक्टर इनकम यानी वही क्या क्या, भूमि पर किराया, वो सारी चीजें, और उसमें से factor income earned by the factor of production of the rest of the world to the domestic economy, यानी जो हमारे लोग वहां कमा रहे हैं फैक्टर इनकम, उसमें से जो वहां के लोग यानी अमेरिका के लोग हिंदुस्तान में फैक्टर इनकम कमा रहे हैं, दोनों को घटा दिया जाए और जीडीपी के साथ जोड़ दिया जाए तो हमें जीएनपी मिल जाएगी। इसका मतलब है ऐसे भी हम कह सकते हैं जीएनपी बराबर GDP plus net factor income from abroad, net factor of income from abroad. क्यों? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि हमारे जो नागरिक हैं जो अमेरिका में फैक्टर इनकम कमा रहे हैं, उसमें से जो अमेरिका के नागरिक भारत में फैक्टर इनकम कमा रहे हैं उसको घटा दिया जाएगा तो हमें क्या मिल जाएगा, net factor income from abroad. तो GDP plus net factor income from abroad, इस कॉन्सेप्ट के साथ हम यानी जीएनपी निकाल पाएंगे, याद रखिएगा। कैसा है यानी समझ में आ गया बच्चों, एक बार फटाफट बताएं, बहुत इजी है। समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चों, समझ में आया? फटाफट बताएं, फटाफट बताएं बच्चे सारे, बढ़िया से बताएं, समझ में आया? ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं जिनको आपको पढ़ते चले जाना। अब आता है, अभी आपने क्या पढ़ा, जीएनपी, अब पढ़िए नेट नेशनल प्रोडक्ट, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। तो इसमें क्या करना, घटा देना है मूल्यह्रास को, नेट का मतलब ही है, ठीक है ना।
तो अब आप देखिए जीडीपी में से अगर हम मूल्यह्रास घटा दें तो आपके सामने क्या जाता है, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद हमारे सामने आ जाता है, ठीक है ना। तो शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद यानी नेट नेशनल प्रोडक्ट में जीएनपी, यानी जो आपने अभी पीछे पढ़ा, पिछली स्लाइड में यही पढ़ा ना, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्यह्रास घटा दिया जाए, यानी इस सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से अगर हम मूल्यह्रास घटा दे, डेप्रिसिएशन घटा दे, तो हमें नेट नेशनल प्रोडक्ट मिल जाएगा। कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, ग्रॉस की जगह नेट हमें मिल जाएगा, केवल मूल्यह्रास को घटा देना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्रति व्यक्ति आय अगला पॉइंट है, पर कैपिटा इनकम, ये क्या होता है, इसको कैसे निकालते हैं बच्चे? तो किसी देश की औसत आय हमें प्रति व्यक्ति आय से पता लगती है, यह भी पीटी के लिए अच्छा फैक्ट है। इसकी गणना हम कैसे कर कहते हैं, यानी देश की राष्ट्रीय आय जितनी भी होती है उसको देश की जनसंख्या से हम भाग दे देते हैं, यानी नेशनल इनकम और जो हमारी पॉपुलेशन है इसका रेशियो हम निकाल लेते हैं तो हमारे सामने प्रति व्यक्ति आय निकल आती है, याद रखिएगा। इसी प्रकार एक और चीज आपसे पूछ सकता है कि प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद हम कैसे निकालते हैं, तो प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद में जो हमारी जीडीपी होती है उसको अगर हम पॉपुलेशन से भाग दे देते हैं तो हमें प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद पता लग जाता है। दोनों फार्मूले मैंने आपको बता दिए जो बहुत इजी हैं। क्या है? जो बहुत इजी हैं मेरे प्यारे बच्चों। अब आता है रियल एंड नॉमिनल जीडीपी। क्या है? रियल और नॉमिनल जीडीपी। तो अब ये रियल और नॉमिनल जीडीपी की कहानी हम करेंगे कल, यानी आज इतना ही, छोटा छोटा, क्योंकि ये रोज चलता रहेगा, एक से डेढ़ महीने तक चलेगा, इसलिए लंबी क्लास मैं नहीं ले रहा हूं। पूछो क्यों, आप धीरे धीरे सीखते चले, आपको अलग से इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसके लिए अलग टाइम मत निकालिए, बाकी अन्य सब्जेक्ट को पढ़िए, इसको आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखिएगा, कल इस पर विस्तार से बातचीत होगी, तो काफी एग्जाम्पल है इसमें, कल इस पर बातचीत होगी और हम लोग इकोनॉमिक सर्वे का यह पार्ट, और कल inflation भी स्टार्ट हो जाएगा। बट एक चीज हमेशा याद देखिए, मुद्रास्फीति, ये देखिए कल मुद्रास्फीति भी इसी के साथ स्टार्ट हो जाएगी, types of inflation, low inflation, कल सब स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। बट धीरे धीरे चलेंगे, गैलोपिंग inflation, ये सब कल inflation हमारा स्टार्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। हाइपर inflation क्या है, एक एक चीज, क्योंकि दो क्वेश्चन यहां से आता है। जिम्बाब्वे के ऊपर एक केस स्टडी भी पढ़ेंगे, वहां inflation का जो पूरा इश्यू है बहुत अच्छे से इसको करेंगे। कॉज ऑफ inflation यानी डिमांड पुल inflation, Cost push inflation, demand pull inflation क्या है, इसके बारे में सारी चर्चा करेंगे। फिर इसके बाद ठीक है, डिमांड पुल inflation क्यों होता है वो पढ़ेंगे। लागत जनस्फीति क्या होती है, लागत जनस्फीति क्यों होती है, वह भी देख सकते हैं सारे पॉइंट। तो बहुत कुछ यानी कल पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले IQIP Mahasangram foundation batch UPSC CSE और हर एक स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए भी वो उतना ही इंपॉर्टेंट होगा। रुपए उन्नीस सौ निन्यानवे, SKLIVE कोड यहाँ यूज करेंगे। ऑब्वियस है क्योंकि ये कोर्स मेरा है, इसमें कंप्लीट मैं कराने जा रहा हूं, तो आपको SKLIVE ही यूज करेगा और कोई कोड गलती से भी यूज करके मत आइएगा। तो फीस 20% और कम हो जाएगी। इसके साथ साथ जीएस पेपर 1 2 3 4 उत्तर लेखन कार्यक्रम बैच मात्र छह सौ निन्यानवे रुपए में, उसमें भी SKLIVE कोड यूज करेंगे तो डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अभी 20%। तो जबरदस्त मौका है मेरे साथ आंसर राइटिंग करने का। साढ़े सत्रह सौ नंबर जब लिख के मिलता है तो पढ़े क्यों, क्यों ना लिखा जाए। इसी सिद्धांत के साथ मैं आप लोगों के साथ यहां पर काम कर रहा हूं। थैंक यू सो मच बच्चा लोग, बहुत बहुत प्यार। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद, तब तक के लिए जय हिंद, let's crack, God bless everyone. Special classes के लिए भी तैयार रहिए, कल परसों से Special Classes स्टार्ट हो जाएंगी। एक कमेंट करके मुझे बताइएगा, इतिहास विषय का अगर मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दूं तो, यानी सॉरी, यानी मैं क्या कहना चाह रहा हूं जरा समझिएगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि economics मैं पढ़ा रहा हूं, सर्वे वर्वे सब करा चुका हूं। पॉलिटी एम लक्ष्मीकांत का मेरा वीडियो 15 तक स्ट्रिच होकर के आपके सामने आ जाएगा, यानी एम लक्ष्मीकांत 100 आवर्स की क्लास एक साथ इकट्ठा हो जाएगी, तो पॉलिटी का भी काम आपका हो गया। अब इसके बाद बचता है हिस्ट्री। तो हिस्ट्री को मैं क्या previous year question special class में करा दूं आप लोगों की? अगर स्पेशल क्लास, ठीक है, स्पेशल क्लास क्या कहते हैं, अगर इस पर आप लोग कमेंट करेंगे कि हाँ करा दीजिए, और जो बच्चे प्लस के हैं SKLIVE कोड में वो अपना विचार दे सकते हैं ये हिस्ट्री वाले पे, तो इसको कल से ही शुरू किया जा सकता है। थैंक यू सो मच बच्चे, आइए मिलते हैं कल। Thank you so much.